नवसकार दोस्तो स्वागत है आप सभी का कनास फर्मिंग यूट्यूब चैनल पर दोस्तो मेरे साथ है विश्णु भाई और लोकेज भाई नमस्कार विश्णु भाई क्या दिखा रहे हो आज सिरोई मेल दिखा रहे हैं अच्छा यह वाला और साथ में जमेरी कहां दिखाओ यह भी मेल है अच्छा तो कित्ती कॉन्टिटी भाई यह सभी पक्रें है सभी मेल है अच्छा तो एके करके दिखाओ कि क्या वेट में है है और क्या किमत है इसका बोडी वेट है पचास किलो पचास किलो पचास पलस हो गया है क्या है इसकी प्रैस पढ़ेगी आपको 300 रुप किलो तीन सुरुपे पर गेजेगे और नंग के हिसाब से पसंद करें तो हिसाब से हो जाएगा अच्छा और दिखाओ भाई बक्री है क्सी इसके लिए बक्री जैसा दिख रहा है क्सी है इस पोट्रेट कलर में यह भी दो दात है देखिए मतलब ज्यादा तर इसमें दो दात वाल कितने दात में होगा यह होगा है चार दात फैबी होने वाले हैं सभी की मत Three 300 रुपे पर केजी 300 रुपे में बड़ी बड़ी जैसे बड़ा वेट होगा तो साड़े 300 रुपे वह दिखाऊ ना वह एक जारा भेंकर बड़ा वाला वह वह वाला मुझा नाट व में यहां यह छेदांद पर निब्बे पलस केजी वेट है क्या हाइट होगी इसके अदिस चालिस 38 रुट में बीच में प्रेग्नेट ने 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 में ने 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 तौफा हूआ सब अभी अच्छा तो इद उड़ेगा यह त्यार कर दाएगा तो कि बिछली इत पर निकाला निया ने पिसली इत पर नहीं अभी लाया आइए पाला आप पर अचा अब अब अच्छा विस्णु भाई यह किट्टे महिने होगे अपने कर गर के जानवर है या पिर कई बाहर से जानवर लायो है अच्छा कुछ तो बाहर के भी दिख रहे ह यह तो मिक्स में दिख रहा है और यह अच्छा यह तो जैसे अपने पास जो शिरोई है उसकी कीमत 300 वाकि जो यह मिक्स दिख रहे हैं इनकी कीमत तो तो यह एक तोता पुरी वाला दिख रहा चोटा बच्चा देखो यह पकड़ना इस टाइब के बगरे शेल करते हैं क्या कीमत रहती उनकी रहती हैं तो फिसके ऐसे बगरें आपको और कीमत है जानल में आप उसको क्लेक्ट और कम शेल से पांस दिन का टाइम लगेगा एसा तो जंगल से लाओं जंगल चे लेट करके कीमत किया पता है की मत 340 रूप है यह यह आपना काम ही नहीं है यह यह आपके में इसका काम ही आपके यह अपना यह देकिए अच्छा बताओ यह करें दोधात में है कि यह च्छाए प्रेगनेट है बच्चा दिये अभी यह दूद्ध देने वाली भी तो कौन-कौन सी ब्रीड पालते हो आप और रखते हो अपने फार्म पैसे पौन-कौन से जैसे शिरोई है तो तापुरी कोटा नागपनी गुजरी यह बर्बरी दस नसल पालते हैं तो बर यह पकड़ रखी है इसकी कीमत क्या है अपने पास बक्री की कीमत लगेगी आपको 300 रूपे पर के जी तो तो अजमेर की नहीं है ना अजमेर की नहीं है लेकिन अविलिबल करवा देते हैं सारी नेसल अपने पार्म से अच्छा तो एसा नहीं कि कुछ भी मिक्स दे दिया है देखो ना अप लेंट यहां पर ऐसा होता है कि आपके पास जैसे रेता है कम माल रेता है जब आप लाते हो तब और भी कुछ उठा लाते हो ना ने यह यहां पर पास वह सारे कमेंड आ रहे हैं इसकरन में इसा सवाल पूछ रहा हूं आप तो अपने पार माल देख के अब दो दात किया है इस फुल आइट में यह दो दात बच्चे है यह देख जानवर तो बहुत अच्छे दिख रहे हैं इत तक और अच्छे हो जाएंगे इत तक बजन पकल लेंगे हैं तो विश्णु भाई अपने फार्म का एड्रेस बता दो एड्रेस है अपना जैमाकाल क से आठ किलो मेटर अपना पहां में रेल्वे स्टेशन आके चाहे तो कॉल कर दीजे वहां बंदा भेज दूंगा लेने और आप खुद आना चाहते हो तो दो नंबर टेम्पू लगता अपने पुसीद अपने गाम बे उतारेगा अपने घर के करीब उतारेगा तो कॉल करक हो आप मैं हो गया सेकिंडियर कर रहा हूं कर रहे हो या फिर करके चोड़ दिया अभी यही कर रहे हैं और बक्राबाद चल लो है अच्छा तो दोस्तों यह जैसे कि आपने देखें यह इद वाले बक्रे हैं इनके पास अभी अलाकि इत का तो समय है अभी आपर किसी भाई से तो खरीच सकता है अभी खरीच सकते है चाहिए तो या अच्छा रेट तो यह जितने जानवर देख रहे हैं यह विश्नु भाई के जानवर है इनके फार्म का नाम है जै महाकाल गोड फार्म है अगर आप इनसे कॉंटक करना चाहते हो तो इनका नंबर आपको इस्क्री आप वोट्सव वीडियो कॉल के जरे इन बखरों को देख सकते हो विश्णों भाई के नंबर आपको जो इसकी परे रहे यह इनके नंबर वोट्सव वाले है और अगर आपको इनमें से कुछ बखरे पसंद आते हैं तो उनकी फोटो या वीडियो और भी आप आपके पर्षिनल वोट सब्नमबर पर ले सकते हो उस्व तो दोस्तों कमेंट करके बताइए कि आपको इनके पास जो यद वाला जानवर यह और जित्वी बकरे देख रहे यह कैसे लगे आप जरूर कमेंड करके बताइए और अगर आपने इनसे कभी जानौर खरीदे हैं तो अपना फिट बेक नीचे कमेंड वोक्स में जरूर सेर करें धन्याद एशन भई अधर कि अधर करें अधर करें अधर करें